नमस्कार मित्र, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो मित्रों, सात जन्मों तक बैठे बैठे खाओगे, अगले पाँच दिनों में आपकी ज़िंदगी में जो चमत्कार होने वाला है उस चमत्कार के बारे में ना तो पहले कभी आपने सुना है और ना ही पहले कभी देखा है। मित्रों, भगवान के घर देर है लेकिन अंधेर नहीं है। आपको बता दें कि आपको अपनी आंखों पर यकीन नहीं होगा। अगले पाँच दिन आपकी ज़िंदगी को स्वर्ग बनाकर रख देंगे। तो मित्रों, व्यापार की दृष्टि से, नौकरी की दृष्टि से, पारिवारिक जीवन यापन के लिए, प्रेम संबंधों के लिए, साथ ही मित्रों विद्यार्थियों के साथ बेरोजगारों के लिए क्या समाचार है, क्या सावधानियां हैं और क्या खुशखबरियां हैं, समस्त बातों की जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो सबसे पहले तो जो भी भक्त अपनी माँ से प्यार करते हैं, इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में केवल माता रानी के सच्चे भक्त ही प्रेम से जय माता दी लिखिएगा। माता रानी उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेगी। मित्रों, वीडियो में बताई गई एक एक बात को बड़े ही ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि ऐसा वीडियो बार बार नहीं बनता है। और वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी हैं जो हम आपको बताने वाले हैं, जिन्हें आजमाने में ना ही आपको कोई धन लगाना है, ना ही कोई पूंजी लगानी है। मित्रों, इन उपायों को आजमाकर आप अपने अंधकार रूपी जीवन में एक उजियाला भर सकते हैं। तो ध्यान से सुनिएगा कि संपर्क सूत्रों के माध्यम से आपको महत्वपूर्ण जानकारी मिलेगी जो कि आपके लिए लाभदायक रहेगी। परंतु कोई भी काम करने से पहले उसके बारे में गहराई से जानकारी जरूर लें। इससे आप अपने कामों को अच्छी तरह से अंजाम दे पाएंगे। क्योंकि मित्रों, कभी-कभी आपका बिना सोचे समझे किसी भी कार्य में हाथ डालना आपके लिए और आपके जीवन में कई सारी तकलीफें उत्पन्न कर देता है। मित्रों, आप अपने कर्मों को अच्छी तरह से समझें। सामाजिक तथा पारिवारिक गतिविधियों में आपका सुखद समय व्यतीत होगा। कुछ लोग व्यवधान डालने के भी प्रयास करेंगे। कुछ लोग आपके कार्यों को रोकने का, आपको आगे बढ़ने से रोकने का प्रयास करेंगे। बहुत ही सावधानी पूर्वक कार्य करने की जरूरत है। धैर्य और संयम बनाए रखें एवं अपनी व्यक्तिगत बातों को किसी के भी समक्ष जाहिर ना करें, वरन आपका ही नुकसान होगा और इस नुकसान को झेलने की काबिलियत आप में नहीं है।
मित्रों, पारिवारिक व्यवस्था की वजह से कार्य स्थल पर ज़्यादा समय नहीं दे पाएंगे, लेकिन ज़्यादातर काम घर से ही फ़ोन के जरिए पूरे हो जाएंगे। यानी कि आपको ज़्यादा भागा दौड़ी करने की ज़रूरत नहीं है, ना आपको इधर उधर जाना है, केवल फ़ोन पर ही घर बैठे ही आपके कार्य संपन्न हो जाएंगे। इनकम की स्थिति मंदी रह सकती है, तो नौकरी पेशा लोग अभी ट्रांसफ़र के लिए बिल्कुल भी कोशिश ना करें। और मित्रों, घर परिवार में भी खुशी भरा माहौल रहेगा, जिससे घर परिवार में आप थोड़ा सा अच्छा समय भी व्यतीत करेंगे। इसी के साथ मित्रों, आपको बता दें कि लव पार्टनर के साथ मनोरंजक संबंधित समय भी व्यतीत होगा। पार्टनर और आपके बीच नज़दीकियां बढ़ेगी, पार्टनर और आप एक दूसरों को अच्छे से समझ पाएंगे। मित्रों, आपको बता दें कि अनुभवी लोगों के साथ मेल मिलाप करना आपके लिए बेहतर रहेगा। अनुभवी लोगों के साथ मेल मुलाकात के मौके आपको मिलेंगे और आपकी विचार शैली और दिनचर्या में भी सकारात्मक बदलाव आएगा और किसी सामाजिक गतिविधि में आपके योगदान व काम की प्रशंसा होगी। साथ ही मित्रों, इस बात का भी ध्यान रखिएगा साथ ही मित्रों इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि दूसरों के मामले में दखलंदाजी करने का नकारात्मक असर आपके मान सम्मान पर भी पड़ सकता है। रुपये पैसे के मामले में हर किसी पर भी भरोसा ना करें, इसकी वजह से आप आर्थिक नुकसान भी पा सकते हैं, क्योंकि अक्सर ऐसा देखा गया है कि जब जब आप दूसरों के मामले में दखलंदाजी करते हैं, इसमें नुकसान सिर्फ और सिर्फ आपको ही होता है। किसी भी परिस्थिति में किसी भी विशेष कार्य के प्रति किए गए प्रयासों के सकारात्मक परिणाम मिलने वाले हैं। धार्मिक कार्यों के प्रति भी आपका रुझान बढ़ेगा और संतान से संबंधित शुभ सूचना मिलने से मन को सुकून मिलेगा। मित्रों, घर में नज़दीकी संबंधियों का आगमन होगा। युवा वर्ग अपनी मेहनत के मनोनुकूल परिणाम ना मिलने से चिंतित रहेंगे, लेकिन मित्रों, चिंता करने जैसी कोई बात नहीं है। जैसा आप चाहते हैं, जो अपेक्षा आप रखते हैं, वैसी ही घटना और वैसी ही स्थिति आपके लिए निर्माण होने वाली है। मित्रों, आपको बता दें कि आप किसी भी धार्मिक कार्य के प्रति रुझान बढ़ाने में सफल रहेंगे। संतान से संबंधित शुभ सूचना मिलने से मन को सुकून मिलेगा और घर में नज़दीकी संबंधियों का आगमन होगा। मित्रों, युवा वर्ग मेहनत करते रहें, किसी अनुभवी से परामर्श अवश्य करें और जल्दी सफलता पाने के चक्कर में कुछ नकारात्मक गतिविधियों की ओर आकर्षित होना उचित नहीं है। इस पैसे का लेन देन ध्यानपूर्वक करें।
मित्रों, इस समय बिजनेस संबंधित हर सावधानी करने की जरूरत है। साथ ही मित्रों, दाम्पत्य जीवन में भी उचित सामंजस्य बना रहेगा और यह उचित सामंजस्य तथा मनोबल बनाए रखने का भी मनोबल बनाए रखने का भी है। मित्रों से मेल मुलाकात होगी तथा कई व्यक्तिगत और व्यवसायिक जानकारियां मिलेगी जो कि भविष्य में फायदेमंद साबित होगी। किसी निकट संबंधित के साथ चल रहे सारे वाद और विवाद दूर होंगे और कुछ समय आध्यात्मिक गतिविधियों में भी अवश्य लगाएं। मित्रों, गैर जरूरी खर्चों पर काबू पाना है क्योंकि बजट बिगड़ने से आपके महत्वपूर्ण कार्य रुक भी सकते हैं। कुछ लोग आपकी पीठ पीछे आलोचना कर सकते हैं, परंतु इन सब व्यर्थ की बातों पर ध्यान ना देकर अपने कार्यों के प्रति एकाग्रचित रहें। व्यवसायिक स्थल पर उचित व्यवस्था बनी रहेगी तथा सभी गतिविधियां सुचारू रूप से चलेगी और बीमा, शेयर्स आदि जैसी व्यवसाय में कुछ लाभदायक स्थिति रहेगी। सरकारी सेवारत लोगों को किसी दूसरे डिपार्टमेंट के कार्यों को भी करना पड़ सकता है, जिससे काम का दबाव आपके ऊपर बनेगा। अपना इम्यून सिस्टम मजबूत बनाए रखें और मित्रों, असंतुलित खान पान की वजह से गला खराब रह सकता है, तो आयुर्वेदिक चीज़ों का इलाज ले तथा अपना इम्यून सिस्टम मजबूत बनाकर रखें। संतान को कोई उपलब्धि मिलने से आपको गर्व होगा। आप अपनी प्रतिभा के दम पर अलग पहचान बनाने में भी कामयाब रहेंगे। कुछ खर्चे और चुनौतियां आपके सामने आएंगे, परंतु आप उन्हें हल भी कर लेंगे। अपनी इच्छा पूर्ति के लिए किसी भी तरह का रिस्क लेने से परहेज करें और ध्यान रखें कि किसी भी विपरीत परिस्थिति में भावनाओं के आवेश में ना आए। इससे परिस्थितियां बिगड़ सकती है और संबंधों में भी कटुता आ सकती है। मित्रों, आपको बता दें कि बिजनेस में समस्या सुलझाने से आपको कई हद तक राहत मिलेगी और फाइनेंस से संबंधित काम पर आप ज़्यादा ध्यान दें। व्यवसायिक संपर्क भी स्थापित होंगे जो कि फायदेमंद रहेंगे, लेकिन हो सकता है कि किसी वजह से आपको अपने असूलों से समझौता भी करना पड़े। व्यवस्था के बावजूद घर परिवार के लिए भी समय निकालना जरूरी है। और मित्रों, प्रेम संबंधों का खुलासा होने से आप किसी परेशानी में पड़ सकते हैं। आपको घर तथा व्यवसाय दोनों जगह उचित सामंजस्य बनाकर रखना होगा तथा व्यक्तिगत कार्यों के लिए भी समय निकालने में आप मित्रों पूरी तरह से सफल रहेंगे। व्यक्तिगत संबंधों में घनिष्ठता आएगी और बड़े बुजुर्गों के आशीर्वाद व स्नेह से घर में सकारात्मक ऊर्जा बनी रहेगी।
यह समय बहुत ही शांतिपूर्ण तरीके से व्यतीत करने का है। व्यर्थ के झमेले में ना पड़े, ससुराल पक्ष के साथ संबंध मधुर बनाकर रखें और घर के बड़े बुजुर्गों की सलाह का भी जरूर अनुसरण करें। तो मित्रों, अब वीडियो की समाप्ति यहीं पर होती है। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को आप सभी मित्रों लाइक अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में केवल माता रानी के सच्चे भक्त ही प्रेम से जय माता दी लिखकर माता रानी का आशीर्वाद प्राप्त कीजिएगा और गुरु जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। और दैनिक राशि फल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी मित्रों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी जुड़ जाइए।